तो दोस्तों, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं चार स्टॉक्स को जिनके आज आए हैं क्वार्टर टू के नतीजे। तो पूरा विश्लेषण करेंगे, रणनीति को समझेंगे, टेक्निकल चार्ट पे लेवल्स भी देखने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आज के दिन देखिए ऑलरेडी तीन वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, जहां पर हमने बात करी है डिलीवरी के बारे में, जहां पर दो दिन में चालीस परसेंट की करेक्शन है। क्यों है करेक्शन, क्या लर्निंग है, इस वीडियो के थ्रू मिलेगी। राजरतन ग्लोबल वायर के क्वार्टर टू के नतीजे आए और क्यों बीस परसेंट का सर्किट लगा है, एक्चुअल रीजन क्या है वो बताया है। एंड लॉरस लैब के भी नंबर आ चुके हैं, इसको भी हमने डिटेल एनालाइज किया है। तो ये तीनों वीडियो जाके आप देखिएगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हैं। तो शुरुआत करते हैं यहाँ पर पहली जो कंपनी है उसका नाम है route mobile. तो route mobile के आ चुके हैं क्वार्टर टू के नतीजे और I think day and पे ही नतीजे आए थे और जैसे ही नतीजे आए स्टॉक में गिरावट देखने को मिली। अब नतीजे कैसे आए चलिए उसको देखते हैं। तो देखिए ये हैं नंबर्स। तो रेवेन्यू की बात की जाए तो वाई ओ वाई बेसिस पे 94% की ग्रोथ है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 16% की ग्रोथ है। तो टॉप लाइन में अच्छी ग्रोथ है। ग्रॉस प्रॉफिट में देखिए 100% से ज़्यादा ईयर ऑन ईयर ग्रोथ है, 16% से ज़्यादा, 16% के आसपास क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ है। Gross profit margins year on year basis पे बढ़ते हुए नजर आए हैं। सिक्वेंशियल बेसिस पे आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पर मेंटेन्ड है, तो ये भी पॉजिटिव है। एबिटा मार्जिन्स यहाँ पर सिक्वेंशियल बेसिस पे इंप्रूव हुए हैं, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे थोड़े से डाउन हुए हैं। 14.2% के मार्जिन्स 13% के आसपास हो चुके हैं। पैट की बात करें तो पैट की जो ग्रोथ है वो 100% है ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 6% की ग्रोथ है। तो ओवरऑल नंबर्स यहाँ पर अच्छे नज़र आ रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर अगर मैं एनआरआर की बात करूँ जो कि एक मेजर मैट्रिक है, तो उसका जो परसेंटेज है वो 128% का है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। मतलब जो इनके रेकरिंग रेवेन्यूज़ हैं, जो इनके एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स हैं, कस्टमर्स हैं, उनसे कितना रेवेन्यू ये रिटेन कर रहे हैं, तो 128% का ये नंबर है। तो 100% या 110% से ज़्यादा होता है तो ये पॉजिटिव है किसी भी कम्युनिकेशन, अ, जो है सर्विसेज कंपनी प्रोवाइड करा रही है उसके लिए, तो ये अच्छी बात है यहाँ पर। तो नंबर्स मेरे को ज़्यादा ख़राब यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे हैं, नंबर्स अच्छे हैं। लेकिन अगर स्टिल स्टॉक में गिरावट हुई है तो मेरे ख्याल से यहाँ पर मौका है इस स्टॉक को बाय करने का, क्योंकि सी पास जो सेक्टर है वो काफ़ी ग्रोइंग सेक्टर है, आगे ग्रोथ आएगी और route mobile यहाँ पर एक लीडिंग कंपनी है, मैनेजमेंट अच्छा है और यहाँ पर जो स्टॉक का प्राइस है वो मेरे ख्याल से अभी जो वैल्यूएशन है वो भी यहाँ पर डिसेंट होते हुए नजर आने, क्योंकि ऑलरेडी डिस्काउंटेड लेवल पे है। तो अगर ये स्टॉक देखिए और गिरता है, जिस जो कि प्रतीत हो रहा है कि गिर सकता है, क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम के साथ गिरावट हुई है और 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे है, तो अगर ये आपको 1050 के लेवल के आसपास मिलता है तो इसमें आप फ्रेश बाय या फिर एवरेज भी कर सकते हैं। तो अभी ये इन्वेस्टेड है तो इन्वेस्टेड रहिए, कोई दिक्कत यहाँ पर है नहीं। प्रॉफिटेबिलिटी ग्रो हो रही है, रेवेन्यू ग्रो हो रहा है, तब तक यहाँ पर कोई भी दिक्कत मेरे हिसाब से नहीं है, तो इसमें आप बने रह सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज, जायंट कंपनी, दिग्गज कंपनी, भारत की सबसे बड़ी कंपनी आ चुके हैं। इसके भी क्वार्टर टू के नतीजे, तो कैसे रहे नतीजे चलिए देखते हैं। तो देखिए ये है नंबर्स, मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर बड़ा करता हूँ ताकि आपको क्लियरली दिखे। तो देखिए यहाँ पर जो रेवेन्यू कंपनी की जो इनकम है वो यहाँ पर कितनी ग्रो हुई है। तो इनकम की बात की जाए तो यहाँ पर आप देखिएगा कि 4% से अगर टोटल इनकम की बात की जाए तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे या फिर आप कह सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी ग्रोथ है। आई थिंक इसको कैलकुलेट करेंगे आप तो ये करोड़ में वैल्यू है, तो यहाँ पर थर्टी परसेंट के आसपास की ग्रोथ आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखने को मिलेगी और सिक्वेंशियल बेसिस पे अराउंड पाँच परसेंट की ग्रोथ है टॉप लाइन में। This is good. Bottom line की बात करते हैं प्रॉफिट फॉर द पीरियड, तो प्रॉफिट आप देखिए यहाँ पर हमको वाई वाई बेसिस पे फ्लैट देखने को मिल रहा है, प्रॉफिट में बिल्कुल भी यहाँ पर ग्रोथ नहीं है। एंड यहाँ पर सिक्वेंशियल बेसिस में ज़रूर प्रॉफिट की जो ग्रोथ है वो काफ़ी डिक्लाइन हुई है, लेकिन ईयर ऑन ईयर फ्लैट है। तो सिक्वेंशियल बेसिस पर नंबर फ्लैट मतलब सॉरी यहाँ पर डिक्लाइन है, तो इसका मतलब स्टॉक में प्रेशर रह सकता है क्योंकि प्रॉफिट कंपनी बिल्कुल भी नहीं कमाई है। आ, जो है यहाँ पर बॉटम लाइन में बिल्कुल यहाँ पर जो है ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही है। वाई वाई बेसिस पे तो फ्लैट है और सिक्वेंशियल बेसिस पे तो प्रॉफिट आई थिंक देखिए कितना उन्नीस हज़ार का पंद्रह हज़ार, तो मान के चलिए कि बीस परसेंट के आसपास प्रॉफिट यहाँ पर हमको डाउन देखने को मिल रहा है। लेकिन अच्छी बात यहाँ पर क्या है दोस्तों, वो भी आपके लिए जानना ज़रूरी है। अच्छी बात यह है कि इनका जो मेन जो हमारे यहाँ पर फोकस है भविष्य के लिए वो है दोस्तों रिटेल बिजनेस और इनका जो जियो प्लेटफॉर्म डिजिटल सर्विस वाला बिजनेस, जहाँ पर अच्छी ग्रोथ आ रही है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे गजब की ग्रोथ है। रिटेल में देखिए 50% के आसपास की ग्रोथ है, सिक्वेंशियल बेसिस पे भी गजब की ग्रोथ है और डिजिटल सर्विसेज में भी ईयर ऑन ईयर अच्छी ग्रोथ है और यहाँ पर सिक्वेंशियल बेसिस पे भी हमको ग्रोथ देखने को मिल रही है। यानी कि रिटेल और जियो का बिजनेस इनका अच्छा कर रहा है, यहाँ पर अच्छी ग्रोथ है। जो एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र है जियो में काफ़ी बढ़ता हुआ नजर आया, जो मैंने अभी चेक किया था। तो भविष्य के जो बिजनेस है वो है रिटेल और डिजिटल, तो इन पे अगर आपका फोकस है तो मेरे ख्याल से रिलायंस अगर शेयर गिरता है तो आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं। देखिए अगर स्टॉक गिरता है तो कहाँ तक और आ सकता है रिलायंस, तो रिलायंस का स्टॉक अगर देखें हम, एक मिनट दोस्तों ये चार्ट ओपन हो रहा है, थोड़ा सा यहाँ पर नेट स्लो है तो अगर आप थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्ट करेंगे तो बहुत आभार होगा आपका। ठीक है, तो आ गया है चार्ट यहाँ पर। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी कंसोलिडेट कर रहा है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर रिजल्ट कहीं ना कहीं डिस्काउंटेड हो सकते हैं प्राइस में। तो अगर स्टॉक गिरता है, थोड़े से नंबर्स वीक है, प्रॉफिटेबिलिटी बहुत डिक्लाइन हुई है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, तो अगर गिरता है तो ये स्टॉक मेरे ख्याल से बाय जोन में आएगा करीब करीब 2250 के आसपास। यहाँ पर आप इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं फॉर द लॉन्ग टर्म, क्योंकि रिटेल बिजनेस और डिजिटल बिजनेस ये है भविष्य के बिजनेस जहाँ पर बढ़िया ग्रोथ आ रही है और जहाँ पर बड़ा सेक्टर पेनिट्रेशन अभी बहुत कम है, बड़ा सेक्टर जो है मार्केट कैप्चर करता हुआ रिलायंस नजर आ सकता है। तो रिलायंस कोर पोर्टफोलियो स्टॉक है, इसको एक्यूमुलेट करते रहिए, गिरावट में और मौका मिलेगा। नेक्स्ट कंपनी है उसमें यहाँ पर H D F C life. H D F C life के भी नंबर आ चुके हैं, ये भी एक core portfolio long term stock है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो रेवेन्यू की बात करें तो इंडिविजुअल जो यहाँ पर प्रीमियम है, ये यहाँ पर वेटेड जो यहाँ पर रिन्यूएबल प्रीमियम है वहाँ पर 37.8 बिलियन का यहाँ पर हमको मार्क देखने को मिल रहा है और मार्केट शेयर 14.8 परसेंट का है, तो अच्छी बात है यहाँ पर मार्केट शेयर ग्रो हो रहा है। देखिए पोस्ट मर्जर बेसिस पे देखेंगे हम, यानी कि एक्साइड का मर्जर हो चुका है, तो पोस्ट मर्जर बेसिस पे यहाँ पर मार्केट शेयर गेन किया है, 14-15 परसेंट का मार्केट शेयर है। तो जो वेटेड रिसीव्ड प्रीमियम है वो यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। रिन्यूएबल प्रीमियम में 21 परसेंट की ग्रोथ है, एयूएम 7 परसेंट से ग्रो हुआ है। और प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो देखिए प्रॉफिट में 18 परसेंट की ग्रोथ है, काफ़ी गजब की ग्रोथ है प्रॉफिटेबिलिटी में। और यहाँ पर जो वैल्यू ऑफ न्यू बिजनेस है वो 16 परसेंट से ग्रो हो रहा है, जो कि अच्छी बात, गजब की बात है। न्यू बिजनेस मार्जिन देखिए 26 परसेंट की ग्रोथ है प्रीवियस ईयर में, और अब की बार ग्रोथ बढ़ी है करंट ईयर में 27। तो न्यू बिजनेस भी कंपनी के पास आ रहा है। अगर आप बोलते हैं ना कि प्राइवेट सेक्टर में निवेश करें या ना करें इंश्योरेंस बिजनेस में, तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर निवेश करना जरूरी है। मार्केट शेयर गेन हो रहा है, न्यू बिजनेस इनके पास आ रहा है, तो अच्छी यहाँ पर गजब की बात है। कस्टमर इन कैपिटल में थर्टीन मंथ परसिस्टेंसी 88% की है करंट ईयर में, मतलब कि सेकेंड ईयर में कितने रिन्यूएबल हो रहे हैं, तो 88% यहाँ पर रिन्यूएबल जो है रिन्यू करा रहे हैं अपनी पॉलिसीज लोग, तो ये बहुत अच्छा एक परसेंटेज है। क्लेम सेटलमेंट रेशो बढ़िया है एंड यहाँ पर सॉल्वेंसी 210 परसेंट के आसपास है, जो कि बहुत गजब की है। तो इसके नंबर भी अच्छे हैं और स्टॉक यहाँ पर मुझे लग रहा है ऑलरेडी 31 परसेंट के डिस्काउंट पे ज़बरदस्त अवेलेबल है। जब तक ये स्टॉक 500 से 550 के बीच है, मुझे लगता है आपको इसको लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेट करते रहना चाहिए। अगले आने वाले 10 से 15 साल की कहानी है, तो करंट मार्केट प्राइस पे इसको बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी दोस्तों यहाँ पर मेस्टेक, मेस्टेक के भी आए हैं नंबर। मेस्टेक काफ़ी प्रेशर में रहा है because of UK Europe issues, लेकिन नंबर देखा जाए तो डिसेंट नजर आ रहे हैं। टोटल इनकम में क्वार्टर ऑन क्वार्टर 6.1 परसेंट की ग्रोथ है, वाई ओ वाई बेसिस पे 16.7 परसेंट की ग्रोथ है। ऑपरेटिंग इबिटा में डेफिनेटली यहाँ पर नेगेटिव है क्योंकि यहाँ पर जो है प्रेशर रहा है, लेकिन नेट प्रॉफिट यहाँ पर जो है ग्रोथ, पॉजिटिव ग्रोथ आती हुई देखने को मिल रही है। तो नंबर यहाँ पर जो एक्सपेक्टेशन थी बहुत ज़्यादा ख़राब थी, उसके हिसाब से डिसेंट नंबर है, इन लाइन नंबर यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि आए हैं। और एक और चीज़ यहाँ पर जो पॉजिटिव है मेस्टेक के रिगार्डिंग वो क्या है, देखिए जो यहाँ पर जो इनका जो कंसंट्रेशन है यूके यूरोप में, उसका यहाँ पर जो है थोड़ा सा मुझे पॉजिटिव चीज़ें नज़र आई है कि यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन कम हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका का जो रेवेन्यू है, यूएस का रेवेन्यू इस क्वार्टर में 25% हो चुका है, जो पिछले क्वार्टर में 18% था और पिछले साल 18% था। तो नॉर्थ अमेरिका में रेवेन्यू बढ़ रहा है जो कि बहुत पॉजिटिव है। इनका कॉन्सेंट्रेशन यूके और यूरोप से कम हो रहा है, 67 का 62 हो चुका है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ मुझे लगी, लगी जो मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर करना चाहता था। अट्रिशन की बात करें तो अट्रिशन भी यहाँ पर इंप्रूव हुआ है। अट्रिशन देखिए आप यहाँ पर 24.2 हो चुका है आपकी बार, पिछले क्वार्टर में था 25 और पिछले साल सितंबर क्वार्टर में 24.2। तो एट्रिशन यहाँ पर मेंटेन है, क्वार्टरली बेसिस पे इंप्रूव हुए हैं। तो मुझे लगता है अगर आप थोड़ा सा यहाँ पर रिस्क ले सकते हैं तो Mastek में आप निवेश कर सकते हैं क्योंकि वैल्यूएशन बहुत ही अट्रैक्टिव है इसके। आई थिंक सोलह सत्रह के पी पे काम कर रहा है ये स्टॉक अभी, बहुत अट्रैक्टिव है स्टॉक। मान लीजिए फॉल चौदह सौ पचास तक आता है तो इसको आप और एक्यूमुलेट कर सकते हैं। दो तीन क्वार्टर में इश्यूज रह सकते हैं, लेकिन आगे मुझे लगता है कंपनी अच्छी करेगी, ग्रोथ अच्छी है, ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर ग्रोथ गाइडेंस नजर आती है। तो ये है चार स्टॉक्स, इनके regarding analysis. I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए। आपका ओपिनियन क्या है इन रिजल्ट्स के रिगार्डिंग कमेंट करके जरूर बताइएगा। कोई डाउट है पूछ सकते हैं। प्रीवियस वीडियोज़ भी जाके जरूर देखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.